नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आप, आपके अपने चैनल Paper Hacker में। मैं राहुल गंगवार आज आपको पढ़ाने जा रहा हूँ फिजिक्स का दूसरा चैप्टर जिसका नाम है स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। तो दोस्तों सबसे पहला टॉपिक आज हम पढ़ेंगे वो है आपका वैद्युत विभव। वैद्युत विभव जब किसी आवेश को वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाया जाता है तो आवेश को लाने पर जो कार्य किया जाता है वह वैद्युत विभव कहलाता है। जब किसी आवेश को कोई वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बिंदु तक लाया जाता है तो आवेश को लाने पर जो कार्य करना पड़ता है, जो मेहनत करनी पड़ती है, तो वह वैद्युत विभव कहलाता है। अतः वैद्युत क्षेत्र में किसी आवेश को लाने में हमें जो कार्य करना पड़ा, जो मेहनत करनी पड़ी, तो वह आपकी वैद्युत विभव कहलाएगी। तो मान लिया ये कोई पॉइंट है, ये कोई वैद्युत क्षेत्र है, इसमें हमें अनंत से, ये आपका वैद्युत क्षेत्र है, इसमें अनंत से हमें वैद्युत, इसमें अनंत से हमें आवेश को लाना है, तो अनंत से आवेश को यहाँ तक लाने में किया गया आपका कार्य जो है वो वैद्युत विभव कहलाएगा। वैद्युत विभव का जो सूत्र होता है वो आपका W upon Q O होता है, यानी कि प्रति एकांक आवेश को वैद्युत क्षेत्र में लाने में जो कार्य किया जाता है आपका, वो वैद्युत विभव कहलाता है। इसे V से शो करते हैं। तो आपका ये सूत्र हो गया V equal to W upon Q zero, जिसका मात्रक होता है, देखिए दोस्तों W का मात्रक होता है जूल और Q, Q आपका हो गया आवेश, और आवेश का मात्रक होता है कूलाम। तो इसका मात्रक हो गया जूल प्रति कूलाम, या इसको हम वोल्ट भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं दोस्तों? वोल्ट भी कह सकते हैं। अब वैद्युत विभव की विमा पूछ ली जाती है दोस्तों। वैद्युत विभव की विमा क्या होती है? तो वैद्युत विभव की विमा एम एल स्क्वायर टी की घात माइनस थ्री ए की घात माइनस वन होती है। वैद्युत विभव की विमा एम एल की घात दो टी की घात माइनस तीन और ए की घात माइनस एक होती है। अब दोस्तों वैद्युत विभव का महत्व क्या होता है? वैद्युत विभव का महत्व ऐसे करके हम जान सकते हैं यदि भिन्न भिन्न वैद्युत विभव वाली दो चालक वस्तुओं को संपर्क में लाया जाता है तो विभव का स्थानांतरण अर्थात आवेश प्रवाह तब तक होता है जब तक दोनों के विभव बराबर ना हो जाएं। दो अलग-अलग वैद्युत विभव वाली वस्तुएं होंगी, उनको जब संपर्क में लाया जाएगा, मान लीजिए दो वस्तुएं हैं, उनके विभव अलग-अलग हैं, ठीक है, तो उनको जब संपर्क में लाया जाएगा तो विभव का स्थानांतरण जो है, विभव का आदान प्रदान तब तक होता रहेगा जब तक दोनों के बीच मतलब कि विभव बराबर ना हो जाए, जब तक कि दोनों वस्तुओं का जो विभव होगा बराबर ना हो जाए। यानी कि पहले उनका अलग-अलग विभव था और जब ये संपर्क में आएंगी तो तब तक विभव का स्थानांतरण होता रहेगा जब तक कि इन दोनों का विभव बराबर नहीं हो जाता। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका वैद्युत विभव का महत्व हो गया। अब अगला टॉपिक आता है आपका विभवांतर। विभवांतर तो जब किसी आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाते हैं तो किया गया कार्य विभवांतर कहलाता है। देखिए दोस्तों, विभव और विभवांतर की परिभाषा बिल्कुल एक टाइप से सेम ही होती है, लेकिन विभव में ऐसा होता है कि उसको अनंत से किसी वैद्युत क्षेत्र में लाया जाता है, मतलब किसी जो कोई आवेश होता है उसको अनंत से वैद्युत क्षेत्र में लाया जाता है। लेकिन इसमें आपका जो विभवांतर की परिभाषा होती है, इसमें एक निश्चित बिंदु से दूसरे बिंदु तक जो कि आवेश लाया जाता है तो वहाँ पर किया गया कार्य आपका विभवांतर कहलाता है। यानी कि एक कोई निश्चित बिंदु होगा, उस बिंदु से किसी आवेश को हम दूसरे बिंदु तक ले जाएंगे तो किया गया कार्य, मतलब उसमें जो हमें मेहनत पड़ेगी, जो कार्य करना पड़ेगा, वो आपका विभवांतर कहलाता है। मान लिया ये ए बिंदु पर कोई आवेश स्थित है तो हमने ए से बी तक आवेश ले जाना है, तो यहाँ पर जो कार्य करना पड़ेगा यहाँ से यहाँ तक ले जाने में, तो वो आपका विभवांतर कहलाता है। इसमें देखिए दोस्तों, बिंदु निश्चित हैं, ए से बी तक ले जाना है, तो आपका इसका सूत्र होगा B V minus V A equal to W upon Q zero. और इसका भी दोस्तों मात्रक जो होता है जूल प्रति कूलाम या वोल्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? जूल प्रति कूलाम या वोल्ट। तो विभवांतर जो आपका टॉपिक है वो।